तो दोस्तो बिटकोईन के अंदर अगर आप बाइंग देखोगे तो आपको यहाँ पर जो बाइंग है 292 बिटकोईन के जो बाइंग है आपको बलेक रोक के दवारा देखने को मिल जाती है अगर आप वैल्यू देखोगे तो आपको 156 मिलियन की जो वैल्यू है यहाँ पर अगर बात करतों में गैरी गलchaeनसर की गैरी गलchaeनसर ने यहाँ पार 1535 बिट को शेल किया है अगर आप वैलिय को देखाओगे तो आपको 100 मिलिन की आस पाथ जो वैलिय को मिल जाती है गैरी गलेंसर के पास अगर आप देखोगे बिट कोईन की होल्डिंग तो 3,33,619 Bitcoin के जो holding है आपको Gary Galancer के पास देखने को मिल जाती है वही पर BlackRock के पास अगर आप holding देखोगे Bitcoin का तो 2,54,404 Bitcoin का दोस्तों आपको जो holding है BlackRock के पास देखने को मिल जाता है तो आपको यहाँ पर मैंने बोला था कि Bitcoin के अंदर अब हमें यहाँ पर काफी बड़ा जो pump है दोस्तों देखने को मिल सकता है अगर आप देखोगे Bitcoin का जो price था आपको 64,500,600 डूलर के आजपस जो price था देखने को मिल जाता है तो Bitcoin के अंदर हमें जो स्तिया पर जो recovery है देखने को मिली है बट आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हमें एक fundamentally strong project के बारे में जो काफी ज्यादा low market cap के साथ आपको देखने को मिल जाता है अगर आप supply भी देखोगे तो काफी कम supply के साथ आपको दोस्तों project जो है देखने को मिल जाता है यूज केस की में बात कर ले तो यूज केस आपको जीपियो का देखने को मिल जाता है तो आपके पास काफी अच्छा मोका रहने वाला है तिस रेंक आपको यहाँ पर नुसाना कोईन का देखने को मिल जाता है पराइज अगर आप अभी के टाइम पर देखोगे तो चार्ट डूलर के आज पास आपको जो पराइज है नुसाना कोईन का देखने को मिल जाता है नुसाना कोईन बनना हुए सोलाना की बलोग चैन पर अगर बात करता हो यूज केस की यूज केस अगर आप दोस्तो देखोगे इसके सोसल मीडिया पर तो आपको यहां से पता चलेगा कि जो यूज केस है नुसाना कोईन का वो जीपियों के अंदर जो यूज केस है काफी अच्छा दोस्तो हमें यहां पर देखने को मिल जाता है जैसा कि दोस्तो आप यहां पर देख सकते हो अगर आप जीपियों का यूज केस देखोगे तो दोस्तो आपको यहां पर देखे जो जीपियों का यूज केस देखने को मिल जाता है वो दोस्तो आपको रेंडर कोईन के अंदर जो यूज केस है जीपियों का देखने को मिल बाला है एंड बात करूँगा एक न्यू प्रोजेक्ट के बारे में अगर आप न्यू प्रोजेक्ट देखने को यहां पर io.net के नेम से दोस्तों जो प्रोजेक्ट है देखने को मिल जाता है अगर आप दोस्तों देखोगे io.net कोईन का भी जो यूज केस है आपको GPO के अंदर ही देखने को मिल जाता है और io.net कोईन के अंदर दोस्तों हमें जो investment है file कोईन का render कोईन का भी जो ही investment है देखने को मिल जाता है तिलहाल में बात करूँगा नोसाना कोईन के बारे में नोसाना कोईन के अंदर क्या हमें अभी के टाइम पर इर्वेस्टमेंट करना चाहिए और नोसाना कोईन का जो सपलाई है कितना आपको यहां पर देखने को मिल जा रहा है अगर आप देखोगे नोसाना कोईन का आपको तो सप्पलाई है यहां पर मातर 100 मिलियन ही देखने को मिल जाता है मार्किट के अंदर अगर आप सप्पलाई देखोगे तो 83 मिलियन आपको दुसरी दो सप्पलाई है मार्किट के अंदर देखने को मिल जाता है अगर आप मार्किट कैप देखोगे तो मार्किट कैप आपको मातर 332 मिलियन का देखने को मिल जाता है बात करूँगा इन्वेस्टमेंट के बारे में क्या हमें अभी के टाइम पर नुसाना कौन के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तो नुसाना कौन का दोस्तों अगर आप टाइम फ्रेम पर हाइस प्राइज देखोगे तो आपको यहाँ पर देखे जो हाइस प्राइज देखने को मिल जाता है अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते है नुसाना कौन के अंदर तो काफी अच्छे वूलिम के साथ दोस्तों को जैसी यहाँ पर ब्रेकाउट देखने को मिलता है ब्रेकाउट करने के बाद रिटेस्ट करने के लिए आता है और रिटेस्ट करने के बाद अगर आपको यहाँ पर एक बर्फी से गरीन केंडल ओपन देखने को मिलता है तो ऐसे में आप नुसाना कौन के अंदर 40% investment कर सकते हो अगर बात करता हूँ target की तो यहाँ पर देखे जो first target आपको देखने को मिलेगा नुसाना कोईन का 5 डूलर के आस पास दोस्तो आपको जो first target है देखने को मिलेगा जैसे कि दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हो अगर आपको यहाँ पर continuing recovery देखने को मिलता है तो ऐसे में नुसाना कोईन का दोस्तो आपको जो next target देखने को मिलेगा आठ डूलर तक दोस्तो आपको यहाँ पर देखे जो next target है देखने को मिलेगा कि आपकी investment को यहाँ पर 2X के अंदर नुसाना कोईन converted कर सकता है बट investment करना ना करना वो decision देखे आपका अपना खुद का रहने वाला है बट मेरी तरफ से काफी ज़्याद में कोशिस करता हूँ ताकि आपको अच्छे से अच्छा project बता पाऊँ ताइब रहते हुए दोस्तों आप अपने investment करके करिफ्टों से काफी अच्छा profit बना पाऊ तो वीडियो कर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा और आपको नुसाना project कैसा लगा है कोमेंट बुक्स में कोमेंट करके जरूर से बताएगा